बॉलिवूड के दबंग खान यानि सल्मान हर फिल्म में किसिंग सीन्स के लिए मना कर देते हैं उन्होंने नो किसिंग पॉलिसी अपनाई हुई है लेकिन ऐसा नहीं है कि वो कभी किसिंग सीन्स देने के लिए तयार नहीं हुए 1989 में रिलीज हुई सूरज भढ़ जातिया की फिल्म मैंने प्यार किया में सल्मान अपनी को स्टार भागेशिरी को किस करने के लिए रेडी हो गए थे लेकिन उस वक्द भागेशिरी ने खुद सल्मान के साथ किस करने से मना कर दिया था जी हाँ दसर हुआ यू कि जब भागेशिरी को पता चला कि फिल्म में उन्हें सल्मान को किस करना है वो अपसिट हो गई उन दिनों भागेशिरी अपने पती हिमालिया दसानी को डेट कर रही थी वो शादी करने जा रही थी और वो नहीं चाहती थी कि किसिंग सीन की वज़े से उनकी शादी में कोई प्रॉब्लम आए भागेशिरी ने फिल्म में किसिंग सीन देने से इंकार किया तो सल्मान समझ गए कि एक्ट्रिस के सामने फिल्म की शूटिंग के दौरान कितनी मजबूरिया होती है इस बारे में सल्मान ने 2015 में दिये एक इंटूव्यू में कहा फिल्म मैंने प्यार किया मैं जब किस सीन के बारी आई तो मैंने सुचा कैसे कर पाऊँगा मैं सूरज के पास गया और कहा मैं इस सीन करने में सहज नहीं हूँ इस पर उन्होंने कहा तुम uncomfortable हो मैं कम से कम तुम्हें करने को तो कह सकता हूँ लेकिन भागय श्री सीन करने से मना कर रही है सुरज ने मुझसे कहा कि ये राज श्री की फिल्म है और लव स्टोरी है इसमें सिर्फ एक किस है, कोई स्मूचिंग नहीं एक छोटा सा किस है, मैं राजी हो गया लेकिन भागय श्री अपने परिवार के डिसीजन के साथ खड़ी थी कि वो किस सीन नहीं देंगी तब इसे सल्मान ने नो किसिंग पॉलिसी अपना ली और अपनी किसी भी फिल्म में किसिंग सीन करने से मना कर दिया बात करे सलमान की अपकमिंग फिल्म की तो वो जल्दी टैगर जिन्दा है में कट्रीना के अपोजिट नजर आने वाले है ये फिल्म 22 दिसंबर को थेटर्स पर दस्तक देगी एनमेफ नियूज की रिपोर्ट